हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो जरूर देख लेना। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes कल सुबह साढ़े दस बजे इस चैनल के ऊपर एक ज़बरदस्त वीडियो आने वाला है, तो इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके ऑल भी यहाँ पे सिलेक्ट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे सबसे ज़्यादा सवाल यहाँ पे पूछे जा रहे पाँच स्टॉक से रिलेटेड। सो यहाँ पे इससे रिलेटेड हम लोग कुछ बात यहाँ पे कवर करने वाले हैं। नो डाउट इनमें से बहुत सारे स्टॉक्स मेरे खुद के पोर्टफोलियो में भी है, तो आप लोगों को जरूर लगेगा सर आपके पास इसलिए बोल रहे हो, तो ऐसी कोई भी बात यहाँ पे नहीं। आप चाहो तो फिर बातों को इग्नोर भी कर सकते हो। तो चलिए शुरुआत कर रहे थे एक एक स्टॉक्स के साथ। सबसे पहले शुरुआत करेंगे TTML के साथ। यस, तो TTML हम, अभी हम लोग देख सकते हैं। अच्छी बात एक है कि यहाँ पे हम लोग को अभी ट्रेडिंग होती हुई देखने को मिली है, राइट। इसके पहले तो सिर्फ सर्किट के ऊपर सर्किट, अपर सर्किट या फिर लोअर सर्किट, इसमें ही खेल देखने को मिल रहा था। अगर आप देखोगे अभी भी एक महीने का चार्ट, छः महीने का चार्ट, तो बहुत ही ज़्यादा हम लोग को यहाँ पे सर्किट के खेल देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो फिलहाल ये एक अच्छा संकेत होता है कि अगर स्टॉक में यहाँ पे ट्रेडिंग होती, अच्छा संकेत होती है, मतलब ये नहीं कि जाके डायरेक्टली बाय करो। कंपनी अभी भी फंडामेंटली बहुत ही वीक है, बैलेंस शीट, पीएनएल सब कुछ ही अगर आप देखोगे तो इसमें कोई भी दम नज़र यहाँ पे नहीं आ रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कंपनी के ऊपर कर्जा इतना है कि कंपनी कमा तो लेती है, ऐसी कोई बात नहीं, कंपनी का प्रॉफिट है, आप देख सकते हो ऑपरेटिंग सौ रुपये का ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहेगा, बट प्रॉब्लम क्या है कि कंपनी कमाती सौ है एंड यहाँ पे तीन सौ का इंटरेस्ट भरना, मतलब लोन का जो रहता है ना ईएमआई भरना है, सो अल्टीमेटली दो सौ का नुकसान। तो इस तरीके का फिलहाल एक प्रॉब्लम देखने को यहाँ पे मिल रहा है। TTML की अगर मैं बात करूँ तो एक लर्निंग वाला स्टॉक है, मैं बहुत बार आप लोगों को बोल चुका हूँ। एंड अभी की LATEST NEWS की अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों ने सुना होगा कि टाटा सन्स, यस, जो टाटा ग्रुप का सबसे मेन अगर हम लोग बात करें, टाटा सन्स ने यहाँ पे क्या बोल दिया कि 2420 करोड़ वो एडिशनली यहाँ पे इंजेक्ट करने जा रहे हैं टाटा टेली में by the end of March, आप ऐसा भी बोल सकते हो। सो, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं ठीक है, अच्छी बात है, बट एक स्ट्रगलर है। एक बात आपको याद रखनी चाहिए कि पैसा डाल रहे, ये एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ होती है, बट हमें ये भी चेक करना है कि कंपनी क्या खुद पैसा कमा पाएगी या नहीं। यूजुअली पैसा डालना पड़ता है, मतलब कंपनी स्ट्रगल में चल रही है, ये भी इससे एक हम लोगों को इंडिकेशन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड कंपनी का पीएनएल फिर अभी भी देखोगे तो कंपनी लॉस में ही जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ये एक अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, ये सीखने वाला स्टॉक लगता है, लर्निंग वाला है। अर्निंग के लिए, अर्निंग मतलब क्या, आप छोटा अमाउंट लगा सकते हो, राइट, बट अगर आप इसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट लगाओगे, एंड सबसे मेन चीज़ क्या होती है कि इन्वेस्टमेंट तो हम लोग भी कर लेते हैं, बट जब वो स्टॉक कभी दस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस, तीस, चालीस, पचास परसेंट नीचे आता है, अगर आप वहाँ पे एवरेज कर सकते हो मतलब वो अच्छा स्टॉक है। एवरेज करते वक्त अगर आपको डर लग रहा है कि ये कंपनी चलेगी नहीं चलेगी, मतलब वो रिस्की स्टॉक है, ये आप यहाँ पे पकड़ सकते हो। तो वैसे ही ये स्टॉक में भी वही चीज़ है दोस्तों कि इन्वेस्ट तो कर सकते हैं, बट क्या पता कल अगर ये हंड्रेड पे आ जाए तो वहाँ पे खरीदने की हिम्मत एटलीस्ट मेरे में तो नहीं है। एटलीस्ट अगर आप देखोगे उस कंपनी का पीएनएल बैलेंस शीट उतना स्ट्रांग नहीं कि हम लोग इसको नीचे स्तर पे एवरेज करते ही चले जाए, क्या पता ये स्टॉक वापस दस बारह तक आ गया तो। तो इसलिए लर्निंग वाला है, बट ये एक न्यूज़ हम लोग को देखने को मिली है। नेक्स्ट बात करेंगे IRCTC के बारे में। यस, बहुत सवाल इससे पूछे ही जाते हैं और पूछेंगे भी लोग। छः महीने में भी जिन्होंने इन्वेस्ट किया है दोस्तों आज वो भी प्रॉफिट में है। मैं अगेन एंड अगेन ये चीज़ें रिपीट कर रहा हूँ, छः मंथ में भी 54% के रिटर्न्स बने हैं। मतलब आप बिल्कुल अभी अभी ये जो भागती हुई ट्रेन है ना, ये इसमें बहुत सारे लोग यहाँ पे चढ़ चुके हैं। एंड अगर इसमें अगर आप एंटर भी किए हो, मैं आपको आज भी बताता हूँ, आपको नुकसान नहीं होगा, बट आपको टाइम देना यहाँ पे आना चाहिए। मतलब अभी अभी आपने यहाँ पे निवेश किया, आप बोल सकते हो अक्टूबर, राइट, अक्टूबर या नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मतलब फेब भी अभी ख़त्म किधर हुआ है, मतलब चार महीना भी कंप्लीट नहीं हुआ है एंड हमें फटाफट रिटर्न चाहिए। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता है, आपको टाइम देना आना चाहिए। छः महीने वाले रिटर्न्स कमा रहे फिफ्टी फोर परसेंट, एक साल की अगर हम लोग बात करें तो उनके रिटर्न्स डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न्स है। हाँ, हम लोग कह सकते हैं इसके पहले एक सौ सत्तर हो सकते थे, एक सौ अस्सी हो सकते थे, अभी नीचे होके वन फोर्टी हुआ है, बट रिटर्न्स आज भी उनके हाथ में है। तो बताने का मकसद क्या है कि ये लॉन्ग टर्म जितना आप खेलोगे गेम, अभी आप थोड़ा मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की ओर जाओगे, मतलब 2019 से 18 अक्टूबर 2019 से अगर आप लोग चेक करोगे तो 19 के बाद 20, फिर 21 एंड अभी 22 जस्ट स्टार्ट हुआ है, राइट। मतलब लगभग तीन सवा, चलो सवा तीन साल भी पकड़ लेते हैं, तो उन लोगों को कितना मिल रहा है, सवा चार सौ परसेंट के रिटर्न्स। मतलब जितना आप लंबा खेल रहे हो अच्छे कंपनी में उतना ज़्यादा रिटर्न्स, राइट। आप लोगों ने देखे होंगे कुछ कंपनी में हम लोग मैक्सिमम रिटर्न चेक करते हैं कितने नजर आते हैं, अस्सी हज़ार परसेंट के रिटर्न। अभी अस्सी हज़ार परसेंट रिटर्न थोड़ी ना एक दो दिन में बनेंगे या फिर एक दो साल में बनेंगे, उसके लिए सालों साल लगते हैं। तो ये चीज़ें पहले ही दिमाग में फिट कर लेना दोस्तों कि आपको लॉन्ग टर्म खेलोगे अच्छे कंपनी में तभी जाके आपका बड़ा पैसा बनेगा, बड़ा रिटर्न बनेगा, वरना छोटा मोटा रिटर्न ही आप लोग यहाँ पे अर्न कर सकते हो। सो IRCTC कोई लॉस में बेचने वाली कंपनी ने इसके पहले भी ऐसे बहुत सारे इसमें अप्स आए थे एंड डाउन्स भी आए थे, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे भी बेच दिया, वो आज इतने बुरी तरीके से पछता रहे कि अगर वो रुक भी जाते तो भी उनका पैसा तीन चार गुना हो जाता। सो ये हर वक्त में मैं तो बताने की कोशिश करता हूँ, फाइनल डिसीजन तो आप ही का होगा क्योंकि पैसा भी आपका है, राइट। बट इतना मैं कह सकता हूँ कंपनी के बिजनेस जब तक चल रहे हैं आपको क्या प्रॉब्लम है, बिजनेस अच्छा कर रहा है, जिस वक्त कंपनी बहुत ही अच्छा करेगी मार्केट नॉर्मल होगा, इतना फास्ट भागेगा, जो कि ऑलरेडी आप लोगों ने देखा है, ये छः महीने के ग्राफ में भी आप लोग देख सकते हैं। देखिए कितने फटाफट लेवल से सीधा पाँच सौ से हज़ार के ऊपर चला गया। फिर बाद में लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आने की कोशिश करते हैं और बाद में अटक जाते हैं। सो, इतना ही कहना चाहूँगा, अगर है आपके पास तो दोस्तों पेशेंस दिखाना पड़ेगा, ये हर वक्त कह रहा हूँ। देखो अभी का फिलहाल का माहौल ऐसा है कि हर कोई रिटेल इन्वेस्टर डरा हुआ है, राइट। जो लोग बोलते हैं ना रिस्क है तो इश्क है, वो तो मतलब बाजार से ही चले गए, मतलब वेब सीरीज देख के एंटर किया हो गया, क्योंकि वो प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते, वो कंपनी के बिजनेस को नहीं, हाँ जो बिजनेस को देखता है वो समझ जाता है कि मार्केट एग्जैक्टली है क्या, क्योंकि मार्केट में है तो प्रेशर हर वक्त आपके साथ चलेगा।
So IRCTC again and again कह रहा हूँ कि कंपनी के बिजनेस में जिस दिन खराबी आएगी मैं निकल जाऊंगा, बट कंपनी का बिजनेस फर्स्ट क्लास है। कैटरिंग बिजनेस अभी स्टार्ट यहाँ पे हो चुका है, 400 नए वंदे भारत ट्रेन भी यहाँ पे हम लोग को आने वाले 3 से 4 साल में आते हुए देखने को मिलने वाले, तो सब कुछ यहाँ पे बढ़िया ही चल रहा है। बाजार फिलहाल प्रेशर में, ये तो चीज़ें चलती रहेगी, कोविड में था, आगे भी रहेगा, उसके कोई ना कोई खबरें यहाँ पे आती रहती है। सो इंडिविजुअली परफॉर्मेंस के बेसिस के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो IRCTC फर्स्ट क्लास स्टॉक है, और लॉस में बेचना ऐसे कंपनी को आप अगर इन्वेस्टर खुद को बोलते हो तो फिर बहुत ही एक गलत डिसीजन है, ऐसा मुझे लगता है। आप स्टॉक से कुछ ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन करें, फटाफट मुझे रिटर्न मिले, इसीलिए आप लोग ऐसे कंपनीज में लॉस यहाँ पे फिर बाद में खा सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे, यस, एक और कंपनी ASTRAL, सेम कहानी यहीं पे भी रिपीट हो रही है। ASTRAL कैसी कंपनी है, जिस सेक्टर में जिस बिजनेस में काम करते हैं उसमें नंबर 1 है। अगर आप नंबर 1 कंपनी को होल्ड करके मतलब आगे नहीं बढ़ सकते तो सोच के देख लेना, इसके नीचे जो छोटे कंपनी रहेगी, बहुत सारे प्रिंस पाइप में इन्वेस्ट करते हैं, राइट। मैंने, मैंने भी बहुत बार वीडियो आप लोगों को बनाया, अच्छी कंपनी है, तो आप सोच के देख लेना प्रिंस पाइप अगर कभी नीचे आया तो वो इससे 4-5 गुना फास्ट तेज़ी से नीचे आएगा। सो नीचे आना एंड एग्जिट होना ये कोई सोल्यूशन नहीं, वरना आप हर स्टॉक से एग्जिट हो जाओगे। अभी ASTRAL सोच के देखो, जिस सेक्टर में पीवीसी पाइपिंग की बात करूँ उसमें नंबर 1 है, एज पर मार्केट कैप भी चेक कर, चेक कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा। सो, यहाँ पे भी क्या देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। फिलहाल बाजार में हम लोग को प्रेशर देखने को मिल रहा है, तो उसी का नतीजा हम लोग को ये प्रॉफिट बुकिंग की ओर देखने को मिल रहा है। इसका अर्थ ये नहीं कि ASTRAL अपने पाइप्स बनाने बंद करेगा, जो एक्स्ट्रा स्ट्रैटेजी वो ड्रॉ कर रहे थे उसको बंद कर देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। वो अपना बिजनेस करते रहेंगे। जिस वक्त मार्केट को लगता है सब कुछ चीज़ें नॉर्मल हो जाएगी, मार्केट ऑटोमेटिकली इनको रिवॉर्ड दे देंगे। अभी देखिए एक साल की यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे भी 18%, इतना 30% हायर लेवल से गिरने के बाद भी 18 टू 19% के रिटर्न है, ठीक है। अगर आप इसको और थोड़ा लंबा देखोगे तो ये देखिए 583%, वो भी टॉप से गिरा है, वरना 700 प्लस परसेंट के रिटर्न्स थे। सो कहानी घूम फिर के बार बार वहीं पे आ रही है कि हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, रोज़ देख रहे हैं कि कंपनी क्या कर रही है, ऊपर गया तो अच्छा लगता है, नीचे गया तो दिन खराब लगता है। तो ऐसा नहीं दोस्तों, ऐसा करोगे तो फिर लॉन्ग टर्म खेलने वाला गेम आपका बहुत ही कम हो जाएगा। अगर कंपनी का बिजनेस अच्छा कर रहा है, कोई एडवर्स न्यूज़ नहीं है कंपनी से रिलेटेड, डेफिनेटली आप लोग कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। कंपनी के पाइपिंग में कोई गड़बड़ हुई है, राइट, ऐसी कोई चीज़ हुई है तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, तो ज़रूर कंटिन्यू आप लोग चाहो तो कर सकते हो। मैं अगेन एंड अगेन कह रहा हूँ, वरना 2020 में यही अगर आप मेंटालिटी लेकर चलोगे तो 2020 में लोगों ने पोर्टफोलियो खाली कर दे, 40%, 50%, 60% गिरे थे स्टॉक्स। तो कंपनी का बिजनेस अच्छा है तो वहीं से स्टॉक 500, 600, 800% तक भागे हैं, तो वो होल्ड करने की क्षमता होनी चाहिए एंड उसके लिए लॉजिक क्लियर होना चाहिए। लॉजिक मेरा बिल्कुल क्लियर है, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि बाजार में अभी क्या चल रहा है, मेरी कंपनी अच्छा कर रही है तब तक मैं उस कंपनी में हूँ। सो ASTRAL बढ़िया कंपनी है, अच्छा बिजनेस भी कर रही है, तो मुझे तो कंटिन्यू करने में कोई भी हिचकिचाहट यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे तो एक और कंपनी है Indian Energy Exchange. Yes, same कहानी, पहले किसी को भी पता मतलब अच्छा नहीं लगता था, इससे रिलेटेड वीडियो बनाता था, तभी सर आपने कहा था ये अच्छा भागेगा, मतलब फ्यूचर में तो अच्छा कर सकते हैं, मोनोपोली है, 95% मोनोपोली बोलते हो सर, किधर क्या कुछ भागता ही नहीं है। एंड बाद में आपने देखा कि जिस तरीके से भागा, ये देखिए कहाँ पे था 2017 से, अगर पहले से अगर मैं बात करूँ तो 2018-19 में भी देखा था तो बहुत ही मतलब लगातार नीचे ही जाता था। एंड उसके बाद जो इसने रफ्तार पकड़ी तो पूरी दुनिया ने देख लिया, तो फिर हर कोई यहाँ पे फिर अच्छा मानने लगा इस स्टॉक को एंड एंटर कर लिया। फिर एंटर करने के बाद प्रॉफिट बुकिंग तो चाहिए, तो अभी वही देखने को मिल रही है कि टॉप लेवल से प्रॉफिट बुकिंग हुई है। इसका अर्थ ये नहीं कि चलो आई ई एक्स का भी बिजनेस खराब हो गया, इसके ऊपर भी ताला लग गया, बिल्कुल भी नहीं। अभी तो प्राइवेट प्लेयर्स भी इसमें अभी आने प्राइवेट के साथ साथ सरकारी कंपनियां भी इन्हीं प्लेटफॉर्म के ऊपर अभी आने वाली है, तो अल्टीमेटली इनको बेनिफिट यहाँ पे पहुंचेगा ही पहुंचेगा। सो ये लॉन्ग टर्म का खेल है दोस्तों। Stock Market की अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ लॉन्ग टर्म की, तो ये बहुत ही लंबा खेल है, राइट। टी ट्वेंटी नहीं, टेस्ट मैच है ये, राइट। एंड इसीलिए पेशेंस होना चाहिए। टेस्ट मैच में क्या लगता है, पेशेंस होना चाहिए। वहाँ पे क्विक खेलने वाले प्लेयर्स एक दो बार चल जाते हैं पर बार बार नहीं चलेंगे। सो पेशेंस के साथ अगर आप टिक, एक बार टिकना शुरू हो गए तो फिर आप लोगों को समझ में आएगा कि कैसा पैसा बाजार में यहाँ पे बनता है। एंड आखिरी अगर मैं बात करूँ MOTHERSON SUMI, अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, MOTHERSON SUMI का जो पुराना प्राइसिंग था उसको कंसिडर मत करना। अभी MOTHERSON SUMI दो सौ रुपये का था एंड 200 से ये 158 हुआ है। जो बाकी बैलेंस था आप लोगों को पता है वो अलग कंपनी हम लोग को देखने को मिले, उसका पैसा भी आप लोगों को यहाँ पे ट्रांसफर हो रहा होगा। तो MOTHERSON SUMI भी देखा गया तो ऑटो एंसिलरी वाली कंपनी है, कोई ख़राब नहीं है यहाँ पे। फिलहाल ऑटो सेक्टर में भी हम लोग को हलचलें देखने को यहाँ पे मिलती रहती है, तो इसीलिए इस कंपनी में भी वो चैलेंजिंग पार्ट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो हर एक कंपनी दोस्तों अगर देखा गया तो फिलहाल बाजार में प्रेशर है, तो हर एक से हम लोगों को एग्जिट ही करना पड़ा तो फिर पोर्टफोलियो में कुछ बचेगा ही नहीं। सो ये भी पूछा जाता है सर सब कुछ नॉर्मल होने के बाद हम लोग एंटर करेंगे। ये नॉर्मल की डेफिनेशन आज तक किसी को नहीं पता है कि नॉर्मल कब क्या होगा करके। 2020 क्रैश में भी ऐसा ही हुआ था, जब मार्केट यहाँ पे 10,000 आया, फिर 9,000 आया, फिर 8,000 आया, राइट। फिर लोग बोलने लगे कि 6,000 तक आएगा मार्केट, फिर उसके बाद मार्केट सीधा 7,600 से सीधा 18,600 पे ही रुक गया, पूरा अपॉर्चुनिटी चला गया उनका। मतलब अगर वो छोटा भी पैसा लगा लेते तो भी उनका पैसा पाँच पाँच दस दस गुना होने वाला था। सो इसीलिए एग्जैक्टली टाइमिंग आप लोग नहीं बता सकते। अगर इतना सिंपल होता कि सर अभी प्रेशर है, मार्केट नीचे आ रहा है, बाद में प्रेशर रिलीज होएगा तब हम लोग निवेश करेंगे, हर कोई कर लेता, हर किसी को थोड़ी ना प्रेशर अच्छा लगता है। बट प्रॉब्लम ये है कि प्रेशर रिलीज कब होगा किसको पता, किसी को नहीं पता। कल आगे अगर जाकर ये बात बोल दे रशिया कि हम लोग कंप्लीटली वॉर विड्रॉ कर रहे हैं, अमेरिका बोल दे चलो ठीक है मामला सॉर्ट हो गया, मार्केट इतना तेज़ भाग जाएगा कि हाथ से ही मौका चला जाएगा। तो ये चीज़ें इस तरीके की चलती रहती है दोस्तों। तो अभी इसको एग्जैक्टली टाइम करना है तो आप लोग अपनी कोशिश यहाँ पे ज़रूर कर सकते हो, बट मैंने जितना अपने एक्सपीरियंस से सीखा है इसके तो मतलब हम कोई कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर सकते। न्यूज़ जो रहती है वही सामने यहाँ पे आ जाती है, दोनों साइड आ सकती है, वो पॉजिटिव भी आ सकती है, नेगेटिव भी आ सकती है। सो हर एक स्टॉक से रिलेटेड मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, मैं किसी भी कंपनी में एग्जिट तभी करता हूँ जब उसके बिजनेसेस में कोई इंपैक्ट, नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिले कि हाँ अभी ये बिजनेस तबाही होने वाला है एंड मैं इस कंपनी में अभी रुकना नहीं चाहता क्योंकि अभी कोई फ्यूचर नहीं है, तो जाके मैं एग्जिट कर लेता हूँ। वरना ऐसी चीज़ें तो बाजार में दोस्तों आए दिन रात चलती ही रहती है।
एंड इसके चलते अगर मैं एग्जिट होने लग गया तो फिर मेरा पोर्टफोलियो कभी ग्रो हो ही नहीं सकता। आज इन्वेस्ट किया, पाँच छः बाद कोई दिन बाद कोई ना कोई न्यूज़ आएगी। सो, जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी दोस्तों मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी है। सो, जो भी अच्छे पॉइंट्स लगते हैं आप ज़रूर कंसिडर कर लेना, जो अच्छे नहीं लगते उसको आप चाहो तो छोड़ सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर करना। एंड अभी तक अगर आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, डीमैट अकाउंट जरूर ओपन करना। एंड लिंक के थ्रू अगर आप ओपन करते हो तो आपका नाम जरूर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना एंड कौन सा अकाउंट आपने ओपन किया है वो भी मेंशन कर देना। तो 25 वीडियो की एक लिस्ट है वो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दूंगा। तो Stock Market के बारे में आप बहुत कुछ यहाँ पे सीख सकते हो, वो भी free of cost. So video अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी जरूर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।